विकास दुबे के एनकाउंटर के बाद राजनीतिक हलकों में इसको लेकर लामबंदी शुरू हो चुकी है। इस बीच बहुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष मायावती ने रविवार को ट्वीट करते हुए योगी सरकार पर निशाना साधा है। बहुजन समाज पार्टी के प्रमुख ने कहा कि कानपुर कांड के अपराधी विकास दुबे के एनकाउंटर के बाद ब्राह्मण समाज खुद को भयभीत और असुरक्षित महसूस कर रहा है। मायावती ने एक के बाद एक तीन ट्वीट कर योगी सरकार को आड़े हाथों लिया है। मायावती ने ट्वीट किया है कि बीएसपी का मानना है कि किसी गलत व्यक्ति के अपराध की सजा के तौर पर उसके पूरे समाज को प्रताड़ित व कटघरे में नहीं खड़ा करना चाहिए। इसलिए कानपुर पुलिस हत्याकांड के दुर्दांत आरोपी विकास दुबे व उसके गुर्गों के जुर्म को लेकर उसके समाज में भय व आतंक की जो चर्चा गर्म है, उसे दूर करना चाहिए। मायावती ने आगे कहा कि साथ ही यूपी सरकार अब खासकर विकास दुबे कांड की आड़ में राजनीति नहीं, बल्कि इस संबंध में जन विश्वास की बहाली हेतु मजबूत तथ्यों के आधार पर ही कार्रवाई करे तो बेहतर है। सरकार ऐसा कोई काम न करे जिससे अब ब्राह्मण समाज भी यहाँ अपने आप को भयभीत, आतंकित और असुरक्षित महसूस करें। मायावती ने योगी सरकार पर निशाना साधते हुए लिखा है कि इसी प्रकार यूपी में आपराधिक तत्वों के विरुद्ध अभियान की आड़ में छांट छांट कर दलित, पिछड़े व मुस्लिम समाज के लोगों को निशाना बनाना ये भी काफी कुछ राजनीति से प्रेरित लगता है, जबकि सरकार को इन सब मामलों में पूरे तौर पर निष्पक्ष व ईमानदार होना चाहिए, तभी प्रदेश अपराध मुक्त होगा।